Hi, this is Manisha Singh. स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और परीक्षा की तैयारी वेल इनफ यानी बहुत अच्छे वे में चल रही होगी। तो हाजिर हूँ आप सभी के बीच एक और सरकारी जॉब की अपडेट के लेके जो कि डायरेक्ट निकल के आ रही है। आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से, एसआई यानी सब इंस्पेक्टर एंड कांस्टेबल की पोस्ट के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, 100% ऑथेंटिक न्यूज लेकर आई हूँ आपके लिए। एकदम रियल नो, न्यू नोटिफिकेशन आया है आरपीएफ की तरफ से। अगर आपको मुझ पर ट्रस्ट नहीं हो रहा कि क्या ये असली वाला नोटिफिकेशन है तो आप मेरे telegram channel पे जाइए, वहां से आप डाउनलोड करिए नोटिस और वहां पे एक डेट दी, सबसे नीचे दिया गया होगा मार्च दो 2023, उसको पढ़िएगा अच्छे से, फिर आपको मुझ पर ट्रस्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, ये ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी रहने वाली है। तो चलिए पहले हम लोग पोस्ट के रिगार्डिंग डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट से वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। जैसा कि पहले ही बता दिया कि आरपीएफ के अंदर कांस्टेबल और एसआई यानी सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के ऊपर recruitment आई है। टोटल पोस्ट की बात करें तो छियालीस सौ साठ यानी कि 4666 के लिए आपका सीट्स के लिए आने वाला है वैकेंसी। पोस्ट वाइज बात करें तो कांस्टेबल का बयालीस सौ आठ रहेगा और सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए 452 रहेगा। अप्लाई करने की जो तारीख है 15 अप्रैल से 15 मई, ज़्यादा समय नहीं है, नेक्स्ट मंथ फॉर्म भी अप्लाई होने लग जाएगा। अब अप्लाई होगा तो फी क्या लिया जाएगा फॉर्म का, आइए उस पर चर्चा कर लें। देखिए, जनरल और ओबीसी से लिया जाएगा 500 रुपीज़ और अदर जो भी है आपका SC, ST, EWS, all category, female, सबसे यहाँ पर 250 रुपीज़ लिया जाएगा। This fee is refundable. इस केस में जब आप सीबीटी वन का पेपर देते हो उसके बाद डजेंट मैटर आप एग्जाम में पास कर रहे हो कि फेल कर रहे हो, आपने एग्जाम दिया 500 में से आपका 390 या 400 रुपया वापस आएगा और जिनका 250 है उनका 250 रुपया वापस आ जाएगा। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं एज की लिमिट क्या होगी। फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं किस तिथि के अनुसार एज कैलकुलेट किया जाएगा। As on first of July 2024, मतलब 1 जुलाई 2024 के अनुसार एसआई की पोस्ट की जो एज है ना 21 टू 28 इयर्स, मतलब 21 से 28 वर्ष के लोग एसआई की पोस्ट के लिए भरेंगे। कांस्टेबल की पोस्ट के लिए 18 से 28 वर्ष, मतलब 18 टू 28। देखिए फ्रेंड्स, अब जैसे कि आपको पता है कि इस बार रेलवे के सारी वैकेंसी में प्लस थ्री इयर्स एक्स्ट्रा जो रिलैक्सेशन मिला है, तो उसके अकॉर्डिंग पहले जैसे था 21 से 25 और 18 से 25, तो यहाँ पे ऑलरेडी आपको छूट दे दिया गया है एज में। साथ ही साथ जो कैटेगरी वाइज छूट मिलता है ओबीसी को थ्री इयर्स का और एससी एसटी को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
अब बात कर ले कि क्वालिफिकेशन की क्या रिक्वायरमेंट है। तो फ्रेंड्स एसआई की पोस्ट के लिए ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई करेंगे और कांस्टेबल की पोस्ट के लिए tenth pass out candidate apply करेंगे। तो आपका कुछ भी परसेंटेज है जो एसआई के लिए फॉर्म भरेंगे वो ग्रेजुएट होने चाहिए और कांस्टेबल की पोस्ट वाले टेंथ पास होने चाहिए, ठीक है। आगे हम लोग चर्चा कर लेते हैं कि what is your selection process, किस किस स्टेज से गुजरने के बाद आपका चयन होगा। पहले स्टेज पर ऑनलाइन सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। उसके बाद पीईटी एंड पीएमटी होता है, मतलब physical efficiency test and physical measurement test. फिर डीवी यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लास्टली आपका मेडिकल होगा, then joining letter दे दी जाएगी। चलिए सबसे पहले समझ लें एग्जाम की पैटर्न क्या होने वाली है। आपके पेपर में 120 क्वेश्चंस आएंगे 120 मार्क्स के लिए। टाइम will be 90 minute, मतलब कि आपका डेढ़ घंटे का पेपर होगा। निगेटिव मार्किंग भी है one by three, so be aware, अच्छे से ध्यानपूर्वक टिक करिएगा। सब्जेक्ट वाइज बात करूँ तो रीजनिंग के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के लिए, मैथ के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के लिए और लास्टली जीके जीएस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए। मेजर रोल प्ले जो रहेगा जीके जीएस का रहेगा, तो इस पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है। चलिए अब अगले स्टेज पर जब आप एग्जाम क्वालिफाई करेंगे तो क्या होगा आपका पीईटी एंड पीएमटी। सबसे पहले तो आपका पीएमटी होता है जिसमें हाइट की मेजरमेंट होती है। दोनों ही पोस्ट के लिए मेल कैंडिडेट का जो मिनिमम हाइट है 165 सेंटीमीटर, एससी एसटी का जो है 160 सेंटीमीटर रहेगा। फीमेल्स का जनरली 157 सेंटीमीटर और एससी एसटी का 152 सेंटीमीटर। उसके बाद आपका पीईटी होता है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, जिसमें रनिंग होता है, लॉन्ग जंप होता है, हाई जंप होता है। दोनों ही पोस्ट के लिए मेल फीमेल का आइए मैं क्लैरिफाई कर दूं। रनिंग जो होगा सब इंस्पेक्टर के लिए मेल का 1600 मीटर का होता है, 6 मिनट 30 सेकेंड में कंप्लीट करना होता है। फीमेल्स के लिए जो एसआई का रहेगा 800 मीटर का रहेगा, 4 मिनट में कंप्लीट करना होगा। कांस्टेबल की पोस्ट के लिए मेल का 1600 मीटर का रनिंग है जो कि 5 मिनट 45 सेकेंड में कंप्लीट होगा। फीमेल्स का 800 मीटर का है, 3 मिनट 40 सेकेंड में उनको कंप्लीट करना होगा। उसके बाद लॉन्ग जंप होता है, सब इंस्पेक्टर के लिए मेल का 12 फीट और फीमेल का 9 फीट रहेगा। कांस्टेबल के लिए मेल का 14 फीट और फीमेल का 9 फीट रहेगा। अब हाई जंप जो है सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए मेल का 3 फीट 9 इंच है और फीमेल्स के लिए 3 फीट है। वहीं पर कांस्टेबल की पोस्ट के लिए मेल का 4 फीट है और फीमेल का 3 फीट है। So this is overall physical eligibility criteria for both of the post. I hope आपको क्लियर हो गया होगा सारा कुछ।
और इसके बाद आपका डीवी एंड मेडिकल होता है। लेकिन उससे पहले ये जान लेते हैं कि एग्ज़ाम की सेंटर कहाँ होने वाली है। देखिए friends, exam centre will be all over India, तो आपको जहाँ पर भी आपका नियर बाय सिटी है आप चूज करोगे फॉर्म अप्लाई करते टाइम, वहीं पर आपको जाके एग्ज़ाम देना होगा। साथ ही साथ फ्रेंड्स, अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो ऑल ओवर इंडिया में आपको जहाँ पे भी आरपीएफ के थ्रू अलोकेट किया जाएगा एज अ सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल, आपको वहाँ पर जाके सर्व करना होगा। सर्व करेंगे तो सैलरी क्या होगी देख लेते हैं। कांस्टेबल की पोस्ट के लिए शुरुआत 21,700 रुपीज से होती है। एसआई की पोस्ट के लिए 35,400 से स्टार्टिंग होती है और दोनों ही में अच्छा खासा सैलरी इंक्रीमेंट होता है। ये कांस्टेबल की पोस्ट के लिए आपका 21,700 से शुरुआत तो होता है, लेकिन बाद में जब सैलरी बढ़ती है तो 70,000 के करीब हो जाती है। वहीं पर सब इंस्पेक्टर के लिए 35,400 से शुरुआत तो होती है, लेकिन जब सैलरी बढ़ती है साल दर साल तो आपका 1 लाख के करीब जाती है। सो I hope कि इस अपॉर्चुनिटी का आप फ़ायदा उठाएंगे, मौका अच्छा खासा है और रेलवे ने अश्योरिटी दी है कि पर ईयर अब आपका ये सब वैकेंसी आने वाला है और भी बहुत सारी वैकेंसी आएगी, तो उन सब अपडेट को जानने के लिए जुड़े रहिएगा मेरे चैनल से। और I hope कि इस पोस्ट से रिलेटेड आपका सारा कुछ क्वेरीज क्लियर हो गया होगा। कहीं पर भी अभी भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कमेंट करके पूछना, वहीं पर मैं आपकी क्वेरीज सॉल्व कर दूंगी। वीडियो पसंद आए, यूजफुल लगे तो एक लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑल पे सेट कर लेना है ताकि सारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो मिलूंगी फिर से किसी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट के साथ। Till then stay tune, bye bye, take care.